तो जैसे कि आपको पता है कि आपकी जो छुट्टियाँ हैं वो 11 मई से होती है, जो summer vacation जिसे हम कहते हैं या गर्मियों की छुट्टियाँ जिसे कहते हैं summer vacation, वो होती है 11 मई से। और उसी दौरान 11 मई से ही आपकी क्या शुरू हो जाती है, summer vacation के साथ आपका summer camp शुरू हो जाता है, या हम कहें नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक की हो जाती है एक्स्ट्रा क्लासेस शुरू। तो क्या इस बार भी ये क्लासेस होनी है या ये summer camp होना है, उसी के बारे में आज का वीडियो है। तो देखो क्या कहा जा रहा है, हर साल ऐसा ये काफ़ी सालों से होता आया है, पिछले कई सालों से, मतलब सात आठ सालों से हम ये देखेंगे कि summer camp चलता ही आया है और हर बार कंटिन्यू हुआ है। लेकिन इस बार ये होगा या नहीं, इसी के लिए बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं दिमाग में। देखो इस बार सबसे बड़ी बात है कि जो नहीं होने के चांसेस हैं, क्यों? क्योंकि इस बार क्या है, इलेक्शन है। तो क्या होगा, इलेक्शन के कारण सभी टीचर्स जो हैं उनकी ड्यूटीज़ लग जाती है इलेक्शन में। तो अगर टीचर्स ही इलेक्शन ड्यूटी की प्रिपरेशन में जाएँगे बार बार, क्योंकि ड्यूटी एक बार नहीं लगती, कई बार एक दिन के बाद एक दिन के बाद लगती रहती है। तो अभी इलेक्शन ड्यूटीज़ में टीचर जाएँगे तो स्टूडेंट का summer camp हो या एक्स्ट्रा क्लासेस हो तो वो कौन देखेगा। डिपार्टमेंट इस बात से बहुत मतलब, मतलब कहते हैं ना कि उनके दिमाग में बहुत बातें चल रही है कि क्या करें कि summer camp लगाया जाए या नहीं लगाया जाए, क्योंकि नहीं लगाया जाएगा तो बच्चे क्या होते हैं, पूरा डेढ़ महीना एकदम बोर हो जाते हैं और उनको कुछ क्रिएटिविटी वाला काम नहीं रहता है उनके करने के लिए। तो हर बार डिपार्टमेंट ये चाहता है कि बच्चों को अच्छे से अच्छे काम मतलब इन छुट्टियों में सिखाया जाए, और वो ये नहीं चाहेगा कि summer camp ना हो या जो एक्स्ट्रा क्लासेस है वो ना हो। लेकिन अब उनके पास में कोई चारा नहीं बचा, क्योंकि इलेक्शन तो आपको पता है ना, सबसे जो मेन प्रायोरिटी किसको दी जाती है, इलेक्शन को दी जाती है। तो सभी टीचर्स वहाँ पे है, तो इलेक्शन, यहाँ पे इलेक्शन को कौन संभालेगा अगर हम summer camp लगवा देते हैं, और अगर टीचर्स चले जाएँगे तो summer camp को कौन संभालेगा, दोनों ही बात है। लेकिन जो अभी सुनने में आ रहा है उसमें ये कहा जा रहा है कि इस बार इलेक्शन की वजह से ऐसा कहा जा रहा है कि कुछ भी जो summer camp कह लो, एक्स्ट्रा क्लासेस कह लो, या हम कह दें ये जो एक्स्ट्रा क्लासेस या remedial classes इस बार नहीं होनी है। ऐसा ये कहा जा रहा है कि 80% तक अभी क्या कहा जा रहा है, ऐसा चांस है कि यही होगा कि जो आपका summer camp है या हम ये कह दें कि समर जो summer camp है या इसके अलावा जो रिमीडियल या एक्स्ट्रा क्लासेस है थर्ड से लेकर ट्वेल्थ तक के सभी के लिए बात हो रही है यहाँ पे, क्योंकि पूछ रहे हैं स्टूडेंट कि किस किस क्लास की summer vacation होगी, किसकी एक्स्ट्रा क्लासेस होगी। तो होगा तो सभी के लिए होगा, एट से लेके या सिक्स से लेके ट्वेल्थ तक के लिए सभी के लिए होगा। अगर अगर नहीं होता है तो किसी के लिए भी नहीं होगा। तो लेकिन अभी ये कहा जा रहा है कि 80% तक ऐसा चांस है कि कोई summer camp नहीं होगा और कोई एक्स्ट्रा क्लासेस नहीं होगी, आपकी प्रॉपर summer vacation होगी, जैसे कि कुछ साल पहले हुआ करती थी, प्रॉपर डेढ़ महीने की छुट्टी होगी आपकी। और अभी ऐसा लेकिन सर्कुलर नहीं आया क्योंकि डिपार्टमेंट भी बहुत कंफ्यूज्ड है कि क्या करे क्या ना करे। तो जैसे ही फाइनली वो डिसीजन लेंगे उसके बाद मैं आपको वीडियो बना दूँगी। लेकिन अभी का जो अभी जो सुनने में आ रहा है या जो हमें पता चल रहा है उसके अकॉर्डिंग 80 परसेंट आप चांस है कि इस बार कोई भी summer camp नहीं होने वाला है, एक्स्ट्रा क्लासेस नहीं होने वाले। लेकिन फिर भी तैयार रहिएगा, कभी भी सर्कुलर या कुछ चेंज हो जाता है तो उसके लिए कुछ नहीं कहा जा सकता। लेकिन हाँ, हम अभी के तौर पर सुन रहे हैं जैसे उसमें यही कह रहे हैं कि नहीं होगा और आप अपनी छुट्टियाँ इंजॉय कर सकते हैं। हाँ, ये हो सकता है कि आपको होमवर्क दिया जाए या कुछ एक्टिविटीज़ दी जाए जो आपको करनी हो, होमवर्क भी होगा और इसके अलावा कुछ नई प्रोजेक्ट वगैरह भी आपको यहाँ पर दिए जाएंगे। तो ऐसा ही सोचा जा रहा है। बाकी अगर कुछ चेंज होगा तो आपको ज़रूर इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। इसी इसी तरह की हर एक न्यूज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए। Thank you guys.